है यां धो भाइं साफ टोल के दे रहें हैं वो मेरा मत्रफ इसका रेट क्या है वै 2,000 रुप magnitude किलो है इसका रेट भाई सब पागल हो गयो कद्दू अजार रुपए किलो कद्द से शुबा तो 30 रूपए किलो था भाई सब यह कोई आम कद्दू नहीं है ताजा और फ्रेश कद्दू है ऐसा कद्दू पूरे पाकिस्तान में नहीं मिलेगा खुद ही देख लो जी जी भाई साथ मुझे यकीन हो गया आपकी सारी सब्सी ताजा होती है आप ऐसा करें एक किलो तोल दें सूने की चेन कम से कम 15 से 20,000 रुपए की होगी जैसे कद्दू का सोधा घाटे में नहीं है इस बार अब बा मेरा खुश हो जाएगा अब भाई साब आपने मुझे ताजा सब्सी दिये मैं आपको ताजा नोट दे रहा हूं यह देखें आहां चीक है चुक्रिया अबा मेरा मुबाइल तेरे पास है मैं प्रेशान हो रहा था पता नहीं मैंने कहा कहा चला गया जितनी टेंशन तो मुबाइल की लेता है ना इतन मुणूबा को लीजरे डूनाल की दिया वे मैं अभी जवान हूँ अबा मैं अपने बचे खुद पैदा करूँगा जा दफा हो सब्सी घार दे और बकाया मुझे पकड़ा अबा बकाया तो नहीं है मेरे पास क्या मतलब बकाया नहीं है हजार पे दिये थे तुझे वह क्यों सी सब्सी लिया है जो हजार पैकी मिली है तुझे यह देख अबा कद्दू ले आया हूं अब यह साले सोने के कद्दू नहीं कद्दू के अंदर से सोना निकला है एक मिनट पता नहीं क्या बाक रहा है यह देख सोने की चेन लग रही है मुझे अबा तु यह चेन चेक कर मैं और तोड़ लेता हूं क्या पता उनमें सभी कुछ ना कुछ निकल आए अब यह साले पर बाद करके आ गया ना हजार पे को क्या मतलब बाबा कमी ने यह कुड़ी है क्या मेरा मतलब वो आर्टिफिशल है ऐसा नहीं हो सकता इसका मतलब उस दुकान दार ने मुझे चूना लगा दिया कुछ भी हो जाए जाके यह सबजी वापस कर और मेरा हजार प्या ले आ मुझे दे जी अब भा भी जाता हूं असी रुपे कहका दुहाजार पे के लिए है अब भा मैं समझा कि यह सोने की चेन है मैं भी ले किया है तुमारा हजार रुपिया अभी तक तुझे दुनियादारी का पता नहीं है कमीने भाई साब यह लो अपनी सबजी और मुझे मेरे पैसे वापस दो जा हो गया अब दिमाग खराब है तिरा सारी तोड के लिए है अब मेरे यह किस काम किये वापस नहीं हो ती ले कि जा इसको किसी और को बेच देना मेरा हजार प्यादोवर नाबबा मुझे मारेगा प्याकोप इंसान सारी टूटी वे सारी खराब हो जाएगे बिकने वाली नहीं है ले कि जाए इसको आपस नहीं होगी चलो चलो टाइम जायना करो एलो